छत्रपती शिवाजी महाराज के बारे में अगर कोई सोचे कि मेरे मन में लेश मात्र भी अवमानना हो सकती है, तो मुझे लगता है या तो उसको स्वयं अपना सोच पर विचार करना चाहिए, अपने नजरिए पर विचार करना चाहिए। 1635 को 45 को शपथ ली थी कि हिंदवी साम्राज्य बनाएंगे। हिंदू साम्राज्य वर्ड को मानते हैं? नहीं मानते। उसके बाद उनका एम्पायर बना, उसका नाम हुआ हिंदू पद पातशाही। मानते हैं? नहीं मानते। और मैं पूछना चाहता हूं, छत्रपती शिवाजी महाराज और उनके परिवार के कितने लोगों के नाम पे सड़क है? औरंगजेब के पूरे खानदान के नाम पे सड़क है। आ, देखिए, मैं कहना चाहूंगा, राजनीति में एक चीज और होती है, क्या बोला गया उससे ज्यादा महत्व होता कौन बोल रहा है। मैं सिर्फ यह विनम्रता से कहना चाहूंगा, हिंदू, हिंदू धर्म, हिंदुत्व और भारतीय इतिहास में हिंदुत्व के सबसे बड़े महानायकों में से एक छत्रपती शिवाजी महाराज के बारे में अगर कोई सोचे कि मेरे मन में लेश मात्र भी अवमानना हो सकती है, तो मुझे लगता है या तो उसको स्वयं अपना सोच पर विचार करना चाहिए, अपने नजरिए पर विचार करना चाहिए, क्योंकि पृष्ठभूमि या बैकग्राउंड ऐसी है। और जो प्रश्न पूछ रहा है उसमें भी महत्व होता है। कौन पूछ रहा है, वो पूछ रहे हैं जिन लोगों ने छत्रपती शिवाजी महाराज के हिंदवी स्वराज को मानते हैं, उन्होंने 26 अप्रैल 1635 को 45 को शपथ ली थी कि हिंदवी साम्राज्य बनाएंगे। हिंदू साम्राज्य वर्ड को मानते हैं? नहीं मानते। उसके बाद उनका एम्पायर बना, उसका नाम हुआ हिंदू पद पातशाही। मानते हैं? नहीं मानते। और मैं पूछना चाहता हूं, जो शब्द बोला नहीं गया उसको लेकर आप वितंडावाद कर रहे हैं, जो आपने किताबों में लिखा। मैं पूछना चाहता हूं, लुटियंस दिल्ली में छत्रपती शिवाजी महाराज और उनके परिवार के कितने लोगों के नाम पे सड़क है? औरंगजेब के पूरे खानदान के नाम पे सड़क है। Babur road, Humayun road, Akbar road, Shahjahan road, Aurangzeb road. आपने पत्थर पे क्या लिखा और किताबों में औरंगजेब की प्रशंसा और महानता लिखी। और इसलिए मैं कह रहा हूं, राजनीति में महत्व इस बात का है कि कौन बोल रहा है। अरे आपने तो किताब में क्या-क्या लिखा, उनको महान लिखा, पत्थर पे उनके जिसको क्रूर खलनायक माना गया उसके पूरे खानदान का नाम लिखा और उनके किसी विचार को नहीं माना। और हमारे तो दिल में छत्रपती शिवाजी महाराज का और हिंदू धर्म और हिंदुत्व के लिए उन्होंने जो किया था वो पूरा विचार उसी रूप में रहता है जिसे शिवाजी के राजकवि भूषण ने उनके साम्राज्य के लिए क्या कहा था कि राखी हिंदुवानी हिंदुवान का तिलक राखियो। देखिए इसमें हिंदुवानी शब्द भी है, जिसे वो कहते हैं ना हिंदुत्व हमें पता नहीं, वो लोग ऐसा बोलते हैं, शिवाजी महाराज का अपमान करते हैं। राखी हिंदुवानी हिंदुवान का तिलक राख्यो, स्मृति पुराण राखो वेद धुन सुनी मैं, और शाही के सपूत शिवराज शमशीर तेरी, दिल्ली दल दाब के दीवाल राख्यो दुनी में। और दिल्ली में जिनको दबाया था उनको उन्होंने महान कहा। इसलिए ये सोचे कि हमारे जैसा व्यक्ति हिंदू धर्म हिंदुत्व के संदर्भ में कोई अवमानना रख सकता है, यह सपने में नहीं सोचना चाहिए। और उनके जैसा व्यक्ति जिन्होंने औरंगजेब को महान लिखा और उनके आज भी सांसद भी जाकर औरंगजेब की मजार पर कसीदे पढ़ते हैं, विधायक दिल्ली में आके औरंगजेब की रोड का नाम बदलने पे छाती पीटते हैं, तो यह सपने में नहीं सोचा जा सकता कि उनके मन में छत्रपति शिवाजी महाराज के लिए सम्मान का भाव होगा। यह राहुल गांधी के बचाव का भाव है। जो उन्होंने वीर सावरकर का अपमान किया उसका बचाव करने का प्रयास कर रहे हैं। ये।